नमस्कार, मैं शालिनी। आज मैं आपको tisi के पाउडर बनाना बतलाऊंगी। आप एक बार tisi का पाउडर बना करके रख लें, उसके बाद आप कितने भी दिनों तक इस्तेमाल करें वो ख़राब नहीं होता है। और इसे फ्रीज़र की ज़रूरत नहीं है, ये फ्रीज़ में रखा नहीं जाता, बाहर रखेंगे कभी भी ख़राब नहीं होता है। मैंने इसके पहले भी बहुत सारे पाउडर बतलाए हैं बना करके, वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। साथ ही साथ tisi की भी बहुत सारी रेसिपी डाल रखी है, लड्डू भी डाला है, पराठा डाला है, उन सब के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। चलिए मैं आज आपको tisi का पाउडर बना करके बतलाती हूँ कैसे तैयार करते हैं। सबसे पहले हम tisi को अच्छी तरह से झाड़ लेंगे और झाड़ कर इसकी गंदगियों को हटा लेंगे। इसमें गंदगी होता है, इसे हम धो करके साफ नहीं कर सकते। जैसे ही आप इसे पानी में डालेंगे ये लसलसा हो जाता है। तो इसे साफ करने का तरीका यही है कि आप किसी छन्ने के ऊपर डाल करके और इसकी गंदगी निकाल लें। तो tisi को मैंने छान के रखा हुआ है। हम इसे सबसे पहले तो गरम करते हैं, भूनते हैं। स्टोव पर कढ़ाई को चढ़ाएंगे और इसमें tisi डालेंगे। कढ़ाई को गर्म कर लें अच्छी तरह से और उसके बाद हम tisi को भूनते हैं बिल्कुल सिम फ्लेम पर। फ्लेम बिल्कुल सिम होना चाहिए tisi भूनने के समय। इसे बिल्कुल चलाते हुए भूनना है। ये बहुत जल्दी भून जाता है, ध्यान रखें इसे जलने नहीं देना है। ये बहुत जल्दी भून जाता है, भून करके फूल भी जाता है। और देखिए कैसे पटपट की आवाज़ आ रही है। हम इसे निकाल लेंगे। भून करके मैंने इसे निकाल लिया है और इसे ठंडा कर लेंगे। ये ठंडा होने के बाद हम इसे, ये अच्छी तरह से ठंडा हो गया है, हम इसे पीस लेंगे, पाउडर बनाना है। tisi का पाउडर बनकर के तैयार है। tisi का पाउडर बनाने के लिए हमें tisi को अच्छी तरह से साफ करके उसे अच्छी तरह से भूनना होता है, बिल्कुल सिम आंच पर। सिम आंच पर भूनेंगे तो ये पटपट करके आवाज़ भी करता है, साथ ही साथ पूरा tisi फूल जाता है और सूंधी खुशबू आने लगती है। तो tisi हो गया समझना है। बहुत जल्दी भून जाता है, लेकिन धीरे धीरे ही भूनना है। एक बार में तेज फ्लेम, मीडियम फ्लेम करके नहीं, बिल्कुल सिम फ्लेम पर tisi भूनेंगे, नहीं तो tisi जल जाएगा, भूनेगा नहीं। तो सबसे पहली बात ये ध्यान रखना है। उसके बाद अब ये tisi powder बनकर के तैयार है। आप इससे पराठा बना सकते हैं, लड्डू बना सकते हैं, आप इससे सब्जियों पर डाल करके हम लोग खाते हैं। जैसे कद्दू वगैरह का जो सब्जी होता है ठंडा माना जाता है, तो उसके ऊपर हम लोग tisi का पाउडर डाल के खाते हैं। तो इस तरह से भी tisi खाया जाता है। इसे खासकर सर्दियों में ही इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये स्वभाव से गर्म होता है। तो हम लोग इसका लड्डू है, पराठा है या सब्जी उस समय जो खाते हैं उसके ऊपर डाल करके और हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। इसलिए tisi का पाउडर भून करके तैयार करके डब्बे में भर के रख दिया जाता है। ये ख़राब नहीं होता है, बिल्कुल ही ख़राब नहीं होता है, क्योंकि आपने गर्म कर दिया, इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है। इसे हमने धोया नहीं है तो पानी का कहीं कोई अंश नहीं होता। आप इसे भर करके रख दें तो ये कभी भी ख़राब नहीं होता है। हाँ, इसके तेल की एक अलग ही खुशबू होती है। हो सकता है बहुत दिनों तक आप रखेंगे तो वो तेल की खुशबू आएगी, लेकिन ऐसे ये एकदम बिल्कुल रेडी है। आप इसे रखने के लिए आपको फ्रीज की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल बाहर रहता है और कभी भी ख़राब नहीं होता है, क्योंकि आपने इसके मॉइस्चर हटा दिए हैं, भून दिए हैं, तो इसमें कुछ भी नहीं ऐसा है कि ये ख़राब हो जाए। आप इसे इसी तरह से पैक करके डब्बे में भर के रखते हैं और जब मर्जी हो लड्डू बना लें, पराठा बना लें, या फिर सब्जियों के ऊपर डाल के खा सकते हैं, या फिर ऐसे भी tisi के पाउडर में गुड़ डाल के और रोटी के साथ लोग खाते हैं। तो इस तरह से हम लोग tisi के पाउडर का इस्तेमाल करते हैं। आप इस तरह से tisi का पाउडर बना करके रखते हैं और आपको जो मर्जी है आप इससे बना सकते हैं।